पिहार बच्ची के बाड़े में नहीं पूझा जाता है किस जात का लोगों ने किस जात के लड़के थे और किस जात की बेटी थी यह सुसाइटी समाज कम दोसी नहीं है बस हो करेंगे हंगामा करेंगे बात खतम हो गई लड़ाई बहुत गंभीता से लड़नी होगी यह छोटा सवाल नहीं है कि सेल्टर हाउस के मामले को लेकर हम हाई कोट जा रहे हैं रियल में सारी बच्चियों को रसुकदार के बाप बेटे के घर पहुचाए जाता है कि किसी के पॉलिटीशन के घरों में ये MPML का जो कोठी है ये कोठा है ये आयासियों का अड़ा बना हुआ कि बिना सरकार के तरफ से जांच किये सरकार तरफ से कमिटी बेज दी गई जांच उसका रिपोर्ट दिखा दिये गए वस हो गिया सर मैं जानना चाहता हूं कि उस बेटी को फिर वहां क्यों भेजा गया सारे पजादिकारी इंवल्व है पैसा उसमें कमाये जाते हैं और रात के 12 बजए नसा की दबाई देकर है पिहार बच्ची के बारे में नहीं पुझा जाता है किस जाथ का लोगों ने किस जाथ के लरके थे और किस जाथ की बेटी थे ये हैं सुसाइटी समाज कम दोशी नहीं है बस को हो करेंगे हंगामा करेंगे बात खतम हो गई यह बिचारे यह पड़िवार गया पिकर फिर पुना मुस्को बबाबा फिर चुई आप फिर भागत सिंग मेरे घर में ना हो भागत सिंग दूसरे के घर में आग लगेगी तो हम जानेंगे आग तो परोशी के घर में लगी है हांगामा करने वाले जो ये छुटमईयें लोग हैं पत्थर चलाते हैं पहले उनको ये सोचना पड़ेगा कि लड़ाई बहुत गंभीता से लड़नी होगी ये छोटा सवाल नहीं है सेल्टर हाउस के मामले को लेकर हम हाई कोट जा रहे हैं रियल में सारी बच्चियों को रसुकदार के बाप बेटे के घर पहुचाये जाता है किसी के पॉलिटिसियन के घरों में ये एमपी मेले का जो कोटी है ये कोटा है ये आयासियों का अड़ा बना हुआ बίνा सरकार के तरफ से जाट किये सरकार तरफ से कमिटी बेजदी गई जाच उसका रिपोर्ट डिखा दिया गई वसह हो गिया सर मैं जानना चाहता हूँ कि उस बेटी को फिर वहां क्यों भेजा गया और सारे पड़ादिकारी इन्वल्व हैं पैसा उसमें कमाय जाते हैं और रात के 12 बज़े नसा की दबाई दे करके बिहार बच्ची के बारे में नहीं पूछा जाता है किस जात का लोगों ने किस जात के लर्के थे और किस जात की बेटी थी ये तो सब्सक्राइब